कभी आपने पुराना मेसेज बार-बार पढ़ा है? कभी सोचा है कि आपने ऐसा क्यों किया? छे साइन्स हैं जो बताते हैं कि हमारा दिमाग ऐसा क्यों करता है? पहला साइन है कि आप अकेला पन महसूस कर रहे हैं और कंफर्ट की तलाश में हैं. पुराने मैसेज पढ़के आपको अच्छा लगता है खासकर जब आप अकेले पन में हो या तनाव महसूस कर रहे हैं नमबर दो है कि आप किसी connection के तलाश में हैं हम सभी को रिष्टों का साथ चाहिए होता है पुराने मैसेज पढ़के ये हैसास मिलता है कि हम अकेले नहीं हैं हमारे अपने हैं उन लोगों से जड़ाव महसूस होता है बले वो हमारे आसपास हो या ना हो तीसरा साइन है कि आप support और validation की तलाश में हैं पुराने मैसेज में व्यार, तारीफ और support ढूनना भी एक वज़ा हो सकता है इससे हमें अच्छा लगता है चौता साइन है कि आप बातों को दुबारा समझने की कोशिश कर रहे हैं यानि कि re-analyze कर रहे हैं कभी-कभी हम किसी बात को अच्छे से समझने के लिए पुराने मैसेज को दुबारा पढ़ते हैं पांचमा साइन है कि आप uncertainty यानि अनिश्चिता से जूज रहे हैं जब जिन्दगी में uncertainty होना तो पुराने मैसेज पढ़के मन को थोड़ा सकून मिलता है चटा साइन है कि आपका brain happiness chemical यानि dopamine release की तलाच में है कई बार पुराने मैसेज पढ़ना आदस ही बन जाती है क्योंकि इससे थोड़ी देर के लिए मन बहलता है और यदि आपको ये वीडियो मैसेज बार बार देखने का मन करता है न तो मुझे comment में लिखें कि आपने ये मैसेज दुबारा क्यों देखा कल फिर मिलते हैं